naresh emitra चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज आपके सामने mukhyamantri डिजिटल सेवा योजना के बारे में बहुत ही अच्छी अपडेट लेकर आया हूँ कि mukhyamantri डिजिटल सेवा योजना के तहत मोबाइल किस किस को मिलेगा और कब तक मिलेगा और अब तक किस किस को मोबाइल मिल चुका है, और ये जानने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहें। अगर हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली ऐसी लेटेस्ट जानकारी आप तक पहुंचती रहे। तो आपको बता दूं कि ये मोबाइल मोबाइल फ़ोन योजना राजस्थान सरकार ने 23 फरवरी 2022 को बजट में घोषणा की गई थी। राजस्थान की एक पॉइंट तैंतीस एक पॉइंट तैंतीस करोड़ महिलाओं को फ्री मोबाइल दिए जाए, जबकि एक पॉइंट पैंतीस करोड़ जन आधार कार्ड बने हैं। तो सभी को एक पॉइंट पैंतीस करोड़ महिलाओं को ये फ़ोन दिए जाएंगे। राजस्थान में फ्री मोबाइल वितरण को लेकर अब नई अपडेट आ गई कि महिलाओं को लगभग नौ हज़ार पाँच सौ रुपये की कीमत वाला मोबाइल दिया जाएगा। मोबाइल के साथ तीन साल तक का इंटरनेट भी फ्री रहेगा और महीने में पाँच जी बी डेटा और local S T D call free mobile free call की सुविधा भी होगी और एक सिम कार्ड भी फ्री दिया जाएगा। और ये इसके लिए मोबाइल फ़ोन लेने के लिए हमें रजिस्ट्रेशन कैसे करना होगा, तो आपको बता दूं कि मोबाइल फ़ोन का रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप राजस्थान फ्री मोबाइल योजना 2022 के तहत मोबाइल वितरण का कार्यक्रम शुरू कर दिया गया है। राजस्थान में सबसे पहले आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को फ्री मोबाइल दिए जा रहे हैं। अब तक राजस्थान में सबसे पहले आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को मोबाइल दिए गए हैं और उसके बाद महिलाओं महिलाओं को जिसके पास चिरंजीवी कार्ड धारक जिसके नाम चिरंजीवी में है उन परिवार की महिलाओं को मोबाइल फ़ोन मिलेगा। और इसके लिए बता दूं कि महत्वपूर्ण सूचना है कि इसके लिए कोई भी रजिस्ट्रेशन कुछ भी नहीं करवाना होएगा और इसमें जो परिवार चिरंजीवी से जुड़े हुए हैं उन परिवारों को ही ये मोबाइल फ़ोन मिलेगा। तो राजस्थान फ्री मोबाइल योजना के लिए ज़रूरी दस्तावेज़ क्या है, तो आपको बता दूं कि इसके लिए ज़रूरी दस्तावेज़ है आधार कार्ड, जन आधार कार्ड, राशन कार्ड और S S O I D plus mobile number और चिरंजीवी में नाम होना भी ज़रूरी है। और आज की वीडियो में बस इतना ही। ऐसी लेटेस्ट जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। जय हिंद, जय भारत।